Welcome to dream come true target BPSC सत्तरवीं सीरीज़ चला रहे हैं फ्रॉम ज़ीरो लेवल, जिसके अंतर्गत हम बिल्कुल ज़ीरो लेवल से आपको चीज़ों की प्रिपरेशन करवा रहे हैं। यहाँ पर आपके जितने भी प्री के लिए, मेंस के लिए बुक प्रिस्क्राइब्ड हैं, बीपीएससी सत्तर के लिए सारी चीज़ों को हम डिटेल में करने वाले हैं। आपको अपने सिलेबस की और एग्ज़ाम की टेंशन नहीं लेनी चाहिए, वो हम पर छोड़ दीजिए और वीडियो को लगातार अच्छे से फॉलो करें। आपका प्रिपरेशन पूरा कंप्लीट करने की ज़िम्मेदारी हमारी है। सत्तरवीं बीपीएससी चूँकि ज़ीरो लेवल से हम चला रहे हैं, इसलिए सबसे पहले हमें एनसीईआरटी को फॉलो करना होगा, एनसीईआरटी को डिटेल में पढ़ना होगा, जिसके अंतर्गत हम छः से बारह तक के एनसीईआरटी को बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे। इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम में हम सारी चीज़ों को देखेंगे। यहाँ चीज़ें हिंदी मीडियम में चलाई जा रही हैं, आगे चल के आपको अंग्रेजी मीडियम में भी चीज़ें प्रोवाइड करवाई जाएँगी। हिस्ट्री को कर रहे थे हम क्लास सिक्स की, चैप्टर नंबर छः था, नए प्रश्न नए विचार, जिसमें मैंने आपको चैप्टर पढ़ा दिया है पिछली पिछले पार्ट में, और इस पार्ट में वो हमारा पार्ट इक्कीसवां था। इस पार्ट में आ, मैं आपको इस पर्टिकुलर नए प्रश्न नए विचार के नोट से रूबरू करवाऊंगी। कुछ लेसन मैंने पढ़ा दिया है, नोट्स देख लीजिए। नोट्स मैंने दो तरीके के बनाए हैं। पहले नोट्स में मैंने क्या किया, summary, a kind of summary लिखी है ताकि आप चीज़ों को समझ लें, और दूसरे नोट्स में मैंने कुछ चीज़ें, मुझे लगा कि कुछ चीज़ें और डिटेल में डाल देनी चाहिए, तो मैंने उसे थोड़े डिटेल में बना दिया है दूसरा नोट्स। तो आप, मैं आपसे दोनों शेयर करने वाली हूँ, आप दोनों को देखो, दोनों को समझ लो। यहाँ पर सबसे पहले हम बुद्ध की कहानी को देखेंगे। बुद्ध का परिचय। बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था, बाद में इनका नाम गौतम पड़ा। यह बौद्ध धर्म के संस्थापक थे। इनका जन्म लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ था। बुद्ध क्षत्रिय थे तथा शाक्य नामक एक छोटे से गण से संबंध रखते थे। बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कैसे हुई? गौतम बुद्ध युवावस्था में ही ज्ञान की खोज में उन्होंने घर के सुखों को छोड़ दिया। उन्होंने वर्षों तक ज्ञान की प्राप्ति के लिए भ्रमण किया। अंत में वे स्वयं ही रास्ता ढूँढने का निश्चय कर लिया उन्होंने। इसके लिए उन्होंने बोधगया बिहार में एक पीपल के नीचे कई दिनों तक तपस्या की और उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। इसके बाद से यह बुद्ध के रूप में जाने गए। ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है, पर एक बार एज ए नोट्स आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, उसे उतार भी सकते हैं, और ये आपके एक रिवीजन का काम करती है। नोट्स आपके जो भी चीज़ें आपने पढ़ी हैं उसके कॉन्सेप्ट को और भी ज़्यादा अच्छा करती है। So notes is very important. चलिए स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं। बुद्ध द्वारा दी गई क्या क्या शिक्षाएं थी? बुद्ध द्वारा दी गई शिक्षा। बुद्ध ने शिक्षा दी कि यह जीवन कष्टों और दुखों से भरा हुआ है और ऐसा हमारी इच्छा और लालसाओं के कारण होता है। बुद्ध ने इसे लिप्सा यानी तृष्णा कहा। बुद्ध ने शिक्षा दी कि आत्मसंयम पाकर हम सभी ऐसी लालसाओं से मुक्ति पा सकते हैं। उन्होंने लोगों को दयालु होने तथा मनुष्य के साथ साथ जानवरों के जीवन का भी आदर करने की शिक्षा दी। वे मानते थे कि हमारे कर्मों के परिणाम चाहे वो अच्छे हों चाहे बुरे हों, हमारे वर्तमान जीवन के साथ साथ बाद के जीवन को भी प्रभावित करते हैं। बुद्ध ने कहा कि लोग किसी शिक्षा को केवल इसलिए नहीं स्वीकार करें कि यह उसका उनका, बल्कि वे इसे कि ये उनका उनकी शिक्षा है, उनकी शिक्षा है या उनके द्वारा दी गई शिक्षा है, बल्कि वे इसे अपने विवेक से माप सकते हैं। इस पॉइंट को मैंने बहुत अच्छे से पीछे समझाया है, तो अगर आपने पीछे की वीडियो देखी है तो ये पॉइंट आप बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं उपनिषद के बारे में। उपनिषद उत्तर वैदिक ग्रंथों का हिस्सा थे। उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है गुरु के समीप बैठना। इन ग्रंथों में अध्यापकों और विद्यार्थियों के बीच बातचीत का संकलन किया गया है। ये विचार सामान्य वार्तालाप के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं। अब व्याकर व्याकरणविद व्याकरणविद पाणिनि के बारे में समझिए। ये जो टॉपिक है ये मैंने आपको नहीं बताया, ये आपके एनसीईआरटी में एक बॉक्स में दिए गए कुछ सब टॉपिक है, लेकिन आपको उनके बारे में जानना ज़रूरी है, इसलिए मैंने उनको नोट्स में लिखवाया है। सो चलिए इसके बारे में भी कुछ चीज़ें जो हमारा एनसीईआरटी बताता है उसे देख लेते हैं। 2500 साल पहले महाजनपदों और बुद्ध के बीच में कुछ अन्य विद्वान भी आ, खोज कर रहे थे। उनमें प्रसिद्ध विद्वानों में एक थे पाणिनि। ये क्या थे? ये संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना पाणिनि ने ही की थी, बिल्कुल ध्यान रखिएगा। उन्होंने स्वरों तथा व्यंजनों की एक बीजगणित सूत्रों से काफ़ी मिलते जुलते हैं। उन्होंने जो रचना की उसमें स्वर्ण, स्वर और व्यंजन की एक आ, सूत्र बनाई जो कि इस इससे काफ़ी मिलती जुलती है और इसका उपयोग करके उन्होंने संस्कृत भाषा के प्रयोग के नियम लघु सूत्रों को के रूप में लिखा। ये सब कब किया उन्होंने? ये लगभग तीन हज़ार लघु सूत्रों का रूप उन्होंने लिखा है। अब इस पॉइंट को मैं आपको थोड़ी डिटेल में पहले समझा देती हूँ, क्योंकि एज अ नोट्स आपको ये चीज़ें बहुत अच्छे से नहीं समझ में आई होगी, इसलिए इसे समझिए पहले। सो देखिए, संस्कृत जो भाषा है बहुत कठिन भाषा है समझने में, पढ़ने में, पर आज जो हम संस्कृत पढ़ते हैं वो एज़ कंपेयर्ड बहुत आसान कर दिया गया है। उसे आसान करने में बहुत सारे व्याकरणविद का योगदान है, जिसमें से पाणिनि एक है। पाणिनि ही एक्चुअली में एक कहें तो संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना का श्रेय हम पाणिनि जी को देते हैं। उन्होंने क्या किया कि एक पर्टिकुलर क्रम में, एक पर्टिकुलर ऑर्डर में स्वर को और व्यंजनों को रखा और उसके आधार पर उन्होंने सूत्र बनाए। और ये जो सूत्र बनाए उन्होंने, वो जो बीजगणित के सूत्र होते हैं ना, बीजगणित समझ रहे हैं ना, जिसमें संख्या भी आती है, जिसमें अक्षर भी आते हैं, वो उनसे ये काफ़ी मैच करते थे और इन सबसे जोड़कर उन्होंने संस्कृत भाषा के जो रूल्स होंगे, किस तरह उन्हें प्रयोग किया जाएगा, उनका उपयोग किया जाएगा, उसके बहुत सारे सूत्र लिख दिए छोटे-छोटे। ओके, यही उन्होंने बेसिकली मेजर चीज़ उनका यही था और इससे व्याकरण, संस्कृत व्याकरण बहुत आसान हुआ, संस्कृत समझने पढ़ने में बहुत आसान हो गया, उनके नियम प्रयोग बहुत आसान हो गए उन सूत्रों से। आ गई बात समझ, आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट देखिए, ये एक और छोटे से बॉक्स में जो इन्फॉर्मेशंस थी वो दी गई थी, तो उस सारी चीज़ों को मैंने आपको चैप्टर में नहीं बताया है, इसलिए मैंने नोट्स में लिख दिया है। चलिए इसे भी पढ़िए, ये क्या है। भारतीय दर्शन की छह, हालांकि आगे चल के और भी आपकी क्लासेस की किताबें हैं जिसमें आपको ये सारी चीज़ें फिर से पढ़ने को मिलेंगी, लेकिन अगर आप अभी से पढ़ पढ़ के थोड़े थोड़े इन्फॉर्मेशंस लेकर चलेंगे तो चीज़ें और भी ज़्यादा आसान हो जाएंगी। आपका काम है किसी भी चीज़ों को नहीं छोड़ना, ध्यान से सारी चीज़ों को पढ़ना। देखिए क्या है, भारतीय दर्शन की छह पद्धतियां जिसे षड दर्शन कहा गया वो क्या है। और सबसे पहले इसके लिए हमें दर्शन की समझ होनी चाहिए बच्चों की दर्शन क्या है। एक्चुअली में इस भारतीय दर्शन पे एक अलग से वीडियो ज़रूर बनाऊंगी जिसमें सारी चीज़ें इससे रिलेटेड रहेंगी, पर यहाँ पर चैप्टर के साथ जब हम दर्शन पढ़ते हैं तो दर्शन एक्चुअली में दर्शन एक अलग आ, हम कह सकते हैं कि एक अलग शास्त्र के रूप में दर्शन आया उस वक्त जब उपनिषद काल चल रहा था। हमने पीछे उपनिषद पढ़ा है, उपनिषद काल में दर्शन एक अलग शास्त्र के रूप में आया। वो दर्शन जो है वो एक्चुअली में अपनी ज़िंदगी को समझने का एक प्रयास है दर्शन। अब आप कहेंगे कि ये मैं क्या कह रही हूँ। एक्चुअली जब लोगों ने अपनी ज़िंदगी के हर पहलुओं को ढूंढने की जब उनके अंदर चीज़ें विकसित हुई, बुद्धि विकसित हुई कि भाई ज़िंदगी के और सारे रहस्यों को जब उन्हें ढूंढना सही लगा तो उसमें एक विद्या आई जिसे दर्शन कहा गया, जिसमें वो तत्व ज्ञान के पीछे भागते हैं। वो अब आप कहेंगे कि ये तत्व ज्ञान क्या है। एक्चुअली में सिंपल भाषा में अगर मैं आपको बताऊं तो ज़िंदगी क्या है, ज़िंदगी में दुख क्यों है, ज़िंदगी में हमें खुशियों की ज़रूरत क्यों है, और इस ज़िंदगी में खुशी और दुख के अलावा और क्या चीज़ें हैं जो हमारे लाइफ के लिए इम्पोर्टेंट है, उन सारी चीज़ों से रूबरू करवाता है हमें दर्शन। आई बात समझ? अब शॉर्ट में समझिए, इस दर्शन की छह पद्धतियां जिसे षड दर्शन कहा गया, और ये षड दर्शन क्या है। और इनफैक्ट ये सारी चीज़ें भारत में ही नहीं रह गई बच्चों। अपने भारत ने ऐसे ही भारत सोने की सोने की चिड़िया नहीं था। अपने भारत ने देश विदेश को न जाने कितने आइडियाज़, कितनी चीज़ें, कितने टॉपिक, कितने शास्त्र, कितनी ही चीज़ें दी हैं। जब आप हिस्ट्री पढ़ते हो आपको समझ में आएगा कि आपका भारत यूँ ही भारत महान नहीं है। अगर आज भारत पीछे है तो उसके पीछे क्या कारण हो है कि हमारा भारत पीछे एंशियंट टाइम्स में जब हम देखते हैं भारत के हर एक टॉपिक को जो कि पूरे विश्व में फैल गया। इनफैक्ट जब आप अभी के डेट में अगर मैं आप, आपको बताऊँ तो बहुत सारे पुराने ऐसे ऐसे साइंटिस्ट के जब आप इंटरव्यूज़ पढ़ेंगे जिसमें वो ये बताते हैं कि मोस्टली उन्हें नॉलेज ज्ञान करने के लिए उन्होंने क्या क्या चीज़ें पढ़ी, उसमें भागवत गीता, उसमें आपके उपनिषद, उसमें आपके वेद सबसे पहले आते हैं। और यहाँ पे दर्शन के मामले में लिटरेचर के एक राइटर है टी एस इलियट, उन्होंने भी बहुत सारी चीज़ें कही हैं जिन जो हम यहाँ पर नहीं डिस्कस करेंगे। भाई ये हिस्ट्री है, वो चीज़ें किसी और विषय में चली जाती है। पार्ट टू पार्ट जब हम चीज़ों को और आगे पढ़ते हैं ना तो चीज़ें इतनी ज़्यादा लेंदी है ना बच्चों की, उसके लिए एक अलग विषय बनाना पड़ता है। उसी तरीके से दर्शन भी एक अलग विषय के रूप में बन गया और इसे दर्शन शास्त्र कहा गया, जिससे हमें अभी कोई लेना देना नहीं है। हमें इस दर्शन की छह पद्धतियों के बारे में पढ़ना है, जिसे हम कहते हैं षड दर्शन। और वे छः हैं। छः क्या क्या हैं ध्यान रखिए, छः नहीं है, एक्चुअली में नौ हैं। आपके किताब में छः दिए गए हैं। जो छः हैं वो वेद को मानते हैं और जो वेद को मानते हैं उस दर्शन को हम आस्तिक दर्शन कहते हैं, और जो वेद को नहीं मानते हैं उसे हम नास्तिक दर्शन कहते हैं। उसे हम यहाँ नहीं पढ़ रहे, हम यहाँ षड दर्शन पढ़ रहे हैं। जो नास्तिक है, जो वेदों को नहीं मानते, उसमें बौद्ध, जैन और चार्वाक आते हैं। लेकिन यहाँ पे हम षड दर्शन पढ़ रहे हैं। षड दर्शन में सांख्य, योग, न्यास और एक वैशेषिक है और एक मीमांसा है और एक वेदांत है। मेरे ख्याल से मैंने सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हैं। ने किया वैश्विक, न्यास, सांख्य, योग, पूर्व मीमांसा, वेदांत और या उत्तर मीमांसा, दोनों सारी एक्चुअली में मीमांसा में ही उत्तर मीमांसा और पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा दोनों एक ही मीमांसा के अंदर हम देख लेंगे। और वेदांत, तो ये सारे जो हैं ये दर्शन के छह पद्धति हैं। और इसकी स्थापना किन किन ने की थी? इनकी स्थापना की थी ऋषि कमल ने, गौतम ने, कपिल ने, पतंजलि ने, जैमिनी ने और व्यास ने। ठीक है, तो एक ये चीज़ मैं आपको अभी लिखवा देती हूँ, चलिए, या फिर आ, आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लें तो आपको इस तरह भी चीज़ें मिल जाएंगी। शाखाओं ने किया वैशेषिक, न्यास, सांख्य, योग, पूर्व मीमांसा, वेदांत और उत्तर मीमांसा के नाम से जाने जाते हैं। दर्शन की इन छह पद्धतियों की स्थापना क्रमशः ऋषि कमल, गौतम, कपिल, पतंजलि, जैमिनी और व्यास द्वारा की गई मानी जाती है, जो आज भी देश में बौद्धिक चर्चा को दिशा देते हैं। जर्मन मूल में के ब्रिटिश भारतीय भारतविद फ्रेडरिक मैक्समूलर के अनुसार दर्शन की इन छह शाखा का विकास कई पीढ़ियों के दौरान व्यक्तिगत विचारों के योगदान से हुआ है। यद्यपि यह एक दूसरे से भिन्न दिखते हैं तथापि सत्य में इनकी समझ के आधारभूत तालमेल दिखता है। अब इस पॉइंट को मैं आपको थोड़ा समझा दूँ ताकि आप जब इसे लिखें या समझें, दोबारा पढ़ें तो आपको समझ में आए कि भाई क्या चीज़ें लिखी हुई हैं एक्चुअली में। अब पहले दर्शन क्या था मैंने आपको बता दिया। अब दर्शन के बाद इसके नौ डिवाइड किए गए, नौ दर्शन। नौ दर्शन में षड दर्शन में वो दर्शन है जो कि वेद को मानते हैं कि वेद ही प्रमाण है, मतलब वेदों को ही उन्होंने माना और वेद में जो भी चीज़ें लिखी हैं उन्हीं को प्रमाण मानकर वो आगे बढ़े अपनी ज़िंदगी को जानने के लिए, समझने के लिए, ज्ञान प्राप्ति के लिए। और वो बाकी जो छः के बाद बच गए सात आठ नौ, वो वो थे जिन्हें बाकी जो छः हैं उन्हें आस्तिक कहा गया, बाकी जो तीन बचे उन्हें नास्तिक कहा गया। और वो आ, वेद को प्रमाण नहीं माना और ये जो आस्तिक थे ये वेद को प्रमाण मानकर आगे बढ़ते हैं। तो ये जो दर्शन है इसमें इतने छः दर्शन हैं और इन्हें इन्हों छह दर्शन की स्थापना किन किन ने की है। एक ऋषि कमल हो गए, गौतम हो गए, कपिल हो गए, पतंजलि हो गए, जैमिनी हो गए और व्यास हो गए। ये क्रमशः हैं जो क्रमशः इधर साइड मैंने आपको दर्शन लिखवाए हैं वो समझ गए। चलिए अब उस हिसाब से जो भी स्थापना की गई उस हिसाब से दर्शन को अच्छे से सारे जगहों पे हर एक दर्शन में अच्छे से समझाया गया है हर एक ऋषियों द्वारा। आई बात समझ? चलिए, और अगर कोई एक ऐसा पॉइंट जो आपको नहीं समझ आ रहा हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि मैं उसे और डिटेल में आपके लिए समझा दूँ। अब अहिंसा क्या था, ये इस वो ये सारे संदेश थे बुद्ध के द्वारा, जैन के द्वारा। सो ये तो आपका बॉक्स वाला हो गया। अब आगे बढ़िए। किसी प्राणी या जीव को नहीं मारना अहिंसा, मन वचन क्रम से किसी को दुख नहीं पहुंचाना ये अहिंसा। पीछे चैप्टर जब मैं आपको डिस्क्राइब कर रही थी तो भी बताया था। आगे बढ़ते हैं, जैन धर्म के बारे में देखते हैं। मेरे फ़ोन की बैटरी एक्चुअली लो हो चुकी है तो फ़ोन कभी भी बंद हो सकता है। मैं हर बार वीडियो इसी तरह करप्ट होकर कटे वो नहीं चाहती, तो यहीं पर यहाँ वीडियो एंड करती हूँ और नेक्स्ट वीडियो में आगे पढ़ेंगे। एक और नोट्स है उसे भी शेयर करूँगी। ओके, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। हैशटैग तेईसवें नंबर के वीडियो में हम मिलेंगे। Good bye.